नमुश्कार दोस्वों आप शिभी का बहुत बहुत श्वागत दोस्वों अब आपके जिवनकाल में आपको एक नई जिंदगी मिलने वाली है कि दोस्वों आप शिभी को बता दें कि यह श्मय बगवान शुर्डेब और मालक्ष्मी एक साथ चले आपकी राशी में और आन सबस्क्राइब आप को एक नई जिन्दगी मिल जाएगी आपको बातों का वीज से ध्यान रखना होगा जैंदों अगर आप इन बातों को ध्यान रख लेंगे तो आने वाले श्व्यम में आप कोई भी गल्ती नहीं करेंगे कुछ ये बाते हैं जो है आपके जिनकाल से जुड़ी है और हर बार आप जाने-जाने में यह गल्ती करी देते हैं आप चाहते हैं कि यह गलती आप नहां करें लेकिन समय कुछ एसा हुता है प्रस्तिति का कुछ निर्मान होता है कि आप जाने जाने में यह गलती कर देते हूं और आपको नुक्शान होता है और बाद में आप पònस आते हैं तो दोस्तों कुछ विशेज बातों का ध्यान रखना होगा क्योंकि गरहों की बहुती अच्छी स्थिती बनी है भगवान शुनदेप और मालक्षमी आपके कुंडली पर यश्मी बिरेजमान हो चुके हैं और मालक्षमी और भगवान शुनिदेप का अशुरबात आप शुबाप्त होता रहे हैं जिया दोस्तों आज कर विडियो आप शुबाप के लिए बहुत तीक लापकारी बिल्कुली गहरी तरीकेशे गरह गोचर पर नीरमित हैं तो दोसों अंत तक दिखना आप शभी का दाई तो होगा जिया दोसों उशे पहली दोसों जोभी मालक्षमी और भगवान शणिदेव के सच्चे भक्त वीडियो को देख रहे हैं दोसों वीडियो को एक प्यारा आश लाइक ज़रूर करें और दोसों कमेंट बोक्ष में सच् दोसों यकीन मानिए भगवान शणिदेव और मालक्षमी उनके ज़ूनकाल से सबी केस्ट दूर कर देंगे ज्या दोसों तो ऐजन दोसों बात करते हैं शुरूआत करते हैं भगवान स्टिकेशन के एक बहुत छी अच्छे ग्यान से दोसों इस ग्यान को आप बहुत द्या कुछ देता कि हम अपने कुछ ऐसे कर पाते हैं कि लोग हमारा नाम लेता बहरा को कहने कि चल्सीन इनकी ब्रक्ती भाव को को में देकर परकड़ो कर बोले जा प्रक्रИसान्ति निटान देते हैं कुवे की और कुवे में पानी भर जाता है कुवे में पानी मौजूद था पानी कहिशे लाना नहीं पड़ा केवल बीच में कुछ पत्थर और मिट्टी की परते थी उन्हें अलग कर देना पड़ा कोई अवरोत थे कोई बाधाएं थी उनको अलग कर दिया और पानी परकट ह गया हुए में पानी लाना नहीं पड़ता पानी आता है लेकिन जो चीज बीच में रुकावट थी उनको दूर कर देनी होती है ज्यदोसों इसी परकार हमारी भीतर ग्यान मौजुद होता है उसे कहीं से लाना नहीं पड़ता उसके जरने भीतर चिपे हैं केवल बीच की ग्यान अगर आपको अच्छा लगा हो यह बातों को आप सोच पाए हैं तो दोस्तों वीडियो को एक प्याराश लाइक जरूर करें और दोस्तों कमेंट बॉक्स में निकिले लिग दें जैश्री किष्णा राधे राधे तो आई दोस्तों से के शाथ बात करते हैं कि इसे बातें बताने वाले हैं गवाण शुनदेव और मालख्मी के जिन्हें दोस्तों और आप गर पालिए सब्सदों कर चाहिरात». कि और मालक्षी में बहुत करते हैं चुंद्डेव कि जब आपके कुंडली में तरिक रही योग का निरमान होने वाले Gefंज इनके शिर्वाश आप्ष्पी के जुनकाल में बहुत भड़ा चम्तकार इन दिनों होने वाले हैं जिया दोस्तों आप शुबी को बता दें कि नीजी या फिर वह विशाइक कामों में आ रहे ही रुकाउटें अब दूर हो जाएंगी आपको बता दें कि अधिकतर शुमे परिवार के शाथ अराम ततर मुनरंजन में वैतित होगा आपसे जमाजिश बेहतरिन होने से घर का मोहल भी आश में पॉजिशिव बना रहेगा बगवान शुन्दीब और मालक्षमी के शिरबाशी आर्थिक दिरिश्टे चे आपके लिए आने वाला शुमे बहुत यादा अनुकुल रहने वाले हैं जिया दोस्तों हम आप शुबी को बता दें कि बगवान शुन्द कोई उत्तम शुब समचार मिले शिए उनका मन बहुत यदा प्रशन रहेगा और दोस्तों याश में अपनी चमताओं और उड़ाओं का भरपूर उप्यों करें बगवान शुन्देव मालक्षमी कहते हैं कि याश में आपको हर कार्यों में शुपलता की प्राप्ति होगी प्रंतों द्रितलिन से तराकये से कारियों में महिनत और लगन के तराकये से आप आगे बढ़ते रहें मालक्षमी और वगवान शुन्देव का षिर्वात आप श्रवी के शाथ है जो दोसों how can shubhi को बता दे कि विगवान शुद्रशन देव और मालक्षमी के इस राशी मे परिवेश करने की कारण शोभाग और शोभन नाम के दो शुभ्योग आपके जुनकाल में बहुत भड़ा स्वमतकार करने वाले हैं। जिन से आपके जो भी नोकरी पेशा शमज़ें जो भी धन्स जीड़ू समझ़ें यश में खत्म होने वाले हैं। और लाव के नए ने राष्टे आपको मिलने वाली हैं अगर आपने कोई बिजनस स्टार्ट किया है तो दोस्तों उनमें आपको बहुत यदा लाव यश्मी मिलने वाला है कि दोस्तों श्वेंग मालक्षमी और भगवान शुन्देप के शिर्वाशी मीडिया मार्केटिंग ओनलाइन आदे जिसी गतिदियों पर थोड़ा ध्यान रखें आपको बताते कि इनमें आपको बहुत यदा धनलाप मिलने की शंभावना ही बन रही है आपके लिए यश्मी फायदेमित पस्ततियां बना रही है मेहनत का फुरा अफ़ल मिलेगा कॉल फौन के माध्यम से अब आपके जुनकाल की शारी बाधाएं खत्म होंगी प्रॉप्टी शमंदी या फिर पैत्रिक विवाद चल रहा था तो दोस्तों उन्हें शुलजाने को उत्तम शमय आ गया है क्योंकि यश्मी मालक्षमी और वग्वान शिंडेब का शिरवाद आप शभी के शाथ है जि श्रिदेब का शाथ आप श्रिवी की जुनकाल परेशा होगा कि श्वास्त में भी आपको बहुत याचा शुदार देखने को मिलेंगे कोई भी लिया गया जरूरी फैसला भुष में फायदमन शाबित होने वाला है इसकि दोस्तों याश्मी बिल्कुल भी कोई गलती ना क काल में नित्य गायतरी मंत्र का जाब करते रहें भगवान शुनदेप के ओम शन संचराय मंत्र का जाब करते रहें जै दोस्तों मालक्षमी और भगवान शुनदेप का या शबसे महत्पुन मंत्र है तो दोस्तों शुवा शाम दिन रात जब होश्ट के दिन में शमय निका साल में बगवान शंडेब और मालक्षमी की अश्म किरपा प्राप्त होती रहेंगी जिया दोस्तों शादी साथ आपको बता दें कि यह में दोस्तों कि शिवी कारे को करने से पहले उसके सभी पहलों पर उचित विचार विवर्श करना भी आपके लिए बहुत यहदा आवश श्वेंग भगवान शंडेब और मालक्षमी एश्रा इक्चा सकती प्रकट करेंगे कि आपके पड़ती उनकी इशारी दुष्ट भाहुनाएं खत्म हो जाएंगी जे दोस्तों और शमर्षिया का शमधान भी होगा आपको बता दें कि यह मालक्षमी और भगवान शंडेब खुल मलाकर खुशी और शंतोस ब्राद दिन वहतित होगा जे दोस्तों आपको बतायाद कि यह मालक्षमी के श्रिवाज से बगवान शंडेब के शाथ से घर के वरिश अधियों के श्रिवाज से परिवार में शुकद और अनुशासित माहौल बना रहेगा आर्थिक मामलो को मजबूत करने के लिए यह जो शमय होगा आप शुबी के लिए बहुत ही सुब समय होगा बहुत ही लाबकारी शमय होगा दार्में शंताओं शमंदी गत्विडियों में भी शमय वतित होगा जो कि आपके लिए बहुत ही अच्छा साबित होंगे फालतों बातों पर ध्य पर बिराजमान हो जाए आपके राशी पर आजाए ज्यादोसों याश्मी रिष्टेदारों शुष्मंदित कि शुष्विवाद को शुल्जाने से रिष्टे में भी दोबारा मजूरता आएंगी आप शुष्विवार के शाथ साथ शुख शुष्विदा शुमंदी विस्त धन की आवक भी यश्मी आपकी बढ़ने वाली है पेसे से जोड़ी शुष्विवाद के शुष्विवार के शुष्विवार के जनकाल पर होगा कि घर के बदलाव शुमंदी विजनाई बन रहे हैं तो दोस्तों वह यश्मी शंपन होंगे और उन्हें जनाव में आपको शुष्वलता प्राप्त होगी और सभी लोग यश्मी आपके शाहर ना करेंगे शमाल में भी आपकी मान शमान बढ़ेगी आपको बता दें कि दोस्तों पत्प्राप्ति की शमानों यश्मी बहुत ज्यादा प्रवल है और यश्मी आपको बहुत अच्छा लाब मिलेगा इन में आपको बता दें कि दोस्तों भगवान शिंदेव और मालक्ष्मी के आपकी राश्य पर बिरजमान होने के कारण शोच समझकर आपका लिया गया निरले कोई भी भाईश में नए रास्ते खोलेगा जिया दोस्तों शिर्फ घर के अनुभी व्यक्तियों की शलाह अव ना करें जिसकार के लिए आप लोन ले रहे हैं वह लाब दाएक शाबित होगा या श्रमय गरज्टितिया आपको या शंकेत दे रही है कि अपने वित्योजनाई श्रमदी कारियों पर ध्यान के नदेर दखें या या योजनाई आपके लिए लाब कारी शाबित होंगी श्रमदीब का श्रमदीब आप शिविके शाथ रहेगा आपको बतादे कि दोस्तों यश्में बगवान श्रमदीब कहते हैं कि कुछ बातों को आप बहुत ही ज्यादा ध्यान रखें जैसे कि अब फरेचित लोगों किसी चरह का में शंप्रक नहां होता दोका दे सकते हैं बिनकारियों में भी आपकी वह गड़वड़ी पैदा कर शकते हैं। शादी कहते हैं कि उनके शाथ कोई भी महत्पुन लेने लेने शी बचे आपकी शी दूइदा में बूरी तरह पहर शकते हैं। तो दोस्तों भूल कर भी यह इसे इंसान पर विश्वास न करें। जिसका अशर आपकी परवार पर भी पड़शकता है। बच्चे पढ़ाई पर धियान दें ये आपके लिए बहुत ज़्यादा लाबगारी शाप उसलोंगी। शादोस्तों मालक्षमी भगवान शिंदेव के शिर्बाद से आने वाले शिमी में आपका जो लव लाइप का जीवन होगा, घर प्रिवार में शुक और शांती बरा मोहल बना रहेगा। प्रन्तु विवातर शुमंदों का प्रभाव आपके घर की शुक्षांती पर भी पड़ सकता है। शांती शेबात करें दोस्तों सभीश में श्याओं का हल आपको प्रयाप्त होगा। शाती मालक्षमी और भगवान शुनदेव के शुरवात जाने वाली शुमंदों में भी आपका स्वास्त बहुती मजबुत रहेगा। कभी-कभी आपके विच्देद मालशिक इस्ति का नकार्त में परवाव आपके कारियों के शाथ साथ अपने श्वास्त का भी ध्यान रखना है योगा वैयान या फिर मेडिटेशन यसी जिए पर ध्यान देना है इनसे दोस्तों आपकी मालशिक शांती बढ़ेगी और इसे के शबी बातों का ध्यान रखें दोसक्तों विडियो के आखरे में बगवान शुंदेप और मालक्षमी के लिए एक बहुत यच्शा ग्यान दोस्टों आप हमेशा मालक्षमी और बगवान शिंदेप से यह बात कहना कि किन शांशों का मैं एतबार करूं जो अंत में मेरा शाथ छोड़ जाएंगी किस धन का मैं एहंकार करूं जो अंत में मेरे प्रानों को बचा नहीं पाएगी किस तन पे मैं एहंकार करूँ जो अंत में मेरी आत्मा को बोज भी ना उठा पाएगा भगवान की अदालत में वकालत नहीं होती और यदि सजा हो जाए तो जमानत नहीं होती ज़े दोस्वों क्योंकि भगवान शिंडेव कर्मों के फल दाता है अगर एक बार सजा देज आए तो दोस्वों वह सजा आपको भुगत नहीं पड़ती है तो दोस्वों सुभा शाम नित्या आपको भगवान शिंडेव और मालक्षमी का अश्मरन करना है आपके जुनकाल में मंगलकारी स्थिती बनती रहेगी दोस्वों उमीद करते हैं कि आज को यह वीडियो आपको बहुत यदा पशंद आया है दोस्वों पशंद आये तो वीडियो को एक लाइक ज़रू करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें धन्यवाद